दो सप्ता हो रहे हैं, इस दोरान जो अनुभव आये हैं, उसकी समिक्षा, उन पर चर्चा हमें आगे के लिए बहुत उप्योगी हो सकती हैं। आज की इस चर्चा में मुझे भी आपसे काफी कुछ जानने का आउसर मिलेगा, ग्राउंड रियालिटी क्या है उसको समझने का आउसर मिलेगा। आज की चर्चा के निकले पॉइंट्स आपके सुझाव देश को आगे की रणार के लिए बहुत करेंगे। सही समय पर लिये गए फैसलों ने देश में कोरोना संकर्मन को नियंत्रित करने में बहुत मदद की है। विशव भी नहीं बना था, तब भारत ने इस से निपटने के लिए तैयारिया शुरू कर दी थी, फैसले लेने शुरू कर दिये थे। हमने एक-एक भारतिय की जिंदगी को बचाने के लिए दिन, रात, महनत की है। बीते हपतों में, हजारों की संख्या में, हमारे भारतिय भाई भेहन, विदेश से अपने वतन वापिस लौटे हैं। बीते हपतों में, लाखों की संख्या में, प्रवासी स्रमीक अपने अपने गाउं पहुँचे हैं। रेल, रोड, एर, सी, सारे मार्क करीब करीब अब खुल चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद, हमारी इतनी जनसंक्या होने के बावजूद, भारत में कोरोना, संक्रमान उस जैसा विनायस्कारी प्रभाव नहीं दिखा पाया, जो दुनिया के और देशों में कोरोना ने आफ़त पैदा की हैं। पचांस पतितत से उपर चला गया है। आज भारत दुनिया के उन देशों में अग्रणी है, जहां कोरोना संक्रमीत मरीजों का जीवन बच रहा है। कोरोना से किसी की भी मृत्यू दुखद है। हमारे लिए किसी एक भारतिय की भी मृत्यू असहज करने देने वाली है। लेकिन ये भी सच है कि आज भारत दुनिया के उन देशों में हैं, जहां कोरोना की वज़े से सबसे कम रुत्य हो रही है। अब अनेक राज्यों के अनुभव आज आत्मविश्वास जगाते हैं, कि भारत कोरोना के इस सग्गट में अपने नुक्सान को सिमित करते हुए आगे बढ़ सकता है। अपनी अर्थववस्ता को तेजी से समाल सकता है। साथियों बीत्वे दो हपते के अनलॉक वन ने हमें एक बड़ा सबग ये भी दिया है। कि अगर हम नियमों का पारण करते रहें, सारे दिशान दिर्दोशों को मानते रहें, तो कोरोना संकट से भारत को कम से कम नुक्षान होगा। इसलिए मास्क या फेस कवर उस पर बहुत जादा जोड़ देना अनिवार्य है, आवशक है। बीना मास्क या फेस कवर के गर से बाहर निकलने की अभी कलपना करना भी सही नहीं है। ये जितना खुद उस व्यक्ति के लिए खतरनाक है, उतना ही उसके आसपास के लोगों के लिए भी। इसलिए दोगज की दूरी का हमारा मंत्र हो, दिन में कई बार 20-20 सेकंड के लिए साबून से हाथ दोनी की बात हो, सेनिटाइजर का इस्तिमाल हो, ये सभी बहुत गंबीरता से किये जाने चाहिए। खुद की सुरक्षा के लिए, परिवार की सुरक्षा के लिए, विशेशकर, गर के बच्चों और बुजर्गों की सुरक्षा के लिए ये बहुत जरूरी है। अब तक लगभग सारे ओफिसेश खुल चुके हैं, प्राइवेट सेक्टर में भी लोग ओफिस जाने लगे हैं, बाजारों में सडकों पर बीड बढ़ने लगी है। तो इस सारे उपाए ही कोरोना को तेजी से फैलने से रोकने में मददगार होंगे। थोड़ी सी भी लापरवाई, थोड़ी सी भी डिलाई, अनुशासन में कमी कोरोना के खिलाप हम सभी की लड़ाई को कमजोर करेगा। और इतने दिनों की जो तपस्या है, उस पर पानी फिर जाएगा। हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि हम कोरोना को जितना रोक पाएंगे, उसका बढ़ना जितना रोक पाएंगे, उतना ही हमारी अर्थेववस्ता खुलेगी। हमारे दप्तर खुलेंगे, मार्केट खुलेंगे, ट्रांस्पोर्ट के साधन खुलेंगे और उतने ही रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे। साथियों, आने वाले दिनों में, अलग-लग राज्यों में, एकनोमिक एक्टिविटी का जिस तरफ विस्तार होगा, उससे मिले अनुभव, दूसरे राज्यों को भी बहुत लाब पहुँचाएंगे। बीते कुछ हफ्तों के प्रयासों से, हमारी अर्थेववस्ता में, ग्रीन सूट्स दिखने लगे हैं, पावर कंजम्शन जो पहले गड़ता जा रहा था, वो अब बढ़ना शुरू हुआ है। इस साल मई में, फर्टिलाइजर की सेल, बीते साल मई की अपेक्षा दो गुनी हुई है। इस बार, खरीब की बुगाई, बीते साल की अपेक्षा करीब 12-13% जादा हुई है। टू विलर्स का प्रोडक्षन, लॉकडाउन से पहले के स्तर का करीब करीब 70% तक पहुच चुका है। रिटेल में डिजिटल पेमेंट भी लॉकडाउन से पहले की स्तिती में पहुच चुका है। इतना ही नहीं, मई में टॉल करेक्षन में बढ़ोत्री होना इकनोमिक एक्टिविटी में बृद्धी को दिखाता है। लगातार तीन महिने तक एक्षपोर्ट में कमी के बात जूर में एक्षपोर्ट फिर से बाउंस बैक करके पिछले साल के प्री कोविर पिरिड में पहुच गया है। यह तमाम संकेत है जो हमें प्रोचाहित कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए प्रेडित कर रहे हैं। साथियों आप पैसे अधिकतर राज्यों में एग्रिकल्चर, होटिकल्चर, फिशरीज और MSME का हिस्सा बहुत बड़ा है। आत्मन निर्भर भारत अभ्यान के तहट बीते कुछ दिनों से इन तमाम सेक्टरस के लिए अनेक प्रावधान किये गए हैं। MSME को सपोर्ड करने के लिए अनेक फैसले हाल में लिये गए हैं। समय बद्ध तरीके से MSME को बैंक से क्रेडित दिलाने का प्रयास हो रहा है। सो करोड रुपिय तक के टर्न ओवर वाले उद्ध योगों को बीस परसेंट अतिरिक क्रेडित के आटोमेटिक इंक्रीज का लाब दिया गया है। अगर हम बैंकर्स कमिटीज के माध्यम से ये सुनिश्चित करेंगे कि उद्ध योगों को तेजी से क्रेडित मिले तो वो जल्द से जल काम शुरू कर पाएंगे। लोगों को रोजगार दे पाएंगे। सात्यों हमारे यहाँ जो स्मॉलर फक्टरिज हैं उन्हें गाइडन्स की हैंडोल्डिंग की बड़ी ज़रूरत है। मुझे पता है आपके नेत्रूतों में इस दिशा में काफी काम हो रहा है। ट्रेड और इंडस्री अपनी पुरानी रप्तार पकड़ सकें इसके लिए वैल्यू चेंज पर भी हमें मिलकर काम करना होगा। राज्यों में जहां कहीं पी स्पेसिफिक एकनोमिक एक्टिविटी पॉइंट्स हैं। वहाँ 2400 घंटे काम हो, सामानों की लोडिंग, अलोडिंग तेजी से हो, एक सहर से दूसरे सहर तक सामान जाने में, स्थानी स्तर पर किसी तरह की दिक्क अपना हो, तो एकनोमिक एक्टिविटी और तेजी से बढ़ेगी। साध्यों किसान के उत्पात की मार्केटिंग के खेतर में, हाल में जो रिफॉर्म्स किये गए हैं, उससे भी किसानों को बहुत लाब होगा। इससे किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए नए विकल्प उपलब्द होंगे। उनकी आय बढ़ेगी और खराब मौसम के कारण, स्टोरेज के अभाव के कारण, उनको जो नुक्सान होता था, उसे भी हम कम पर कर पाएंगे। जब किसान की आय बढ़ेगी, तो मनिश्चित रुप से दिमान भी बढ़ेगी और राज की अर्थिवस्ता की गती भी बढ़ेगी। विशेशत तोर पर, नौर्थ इस और हमारे आदिवासी इलाकों में, फार्मिंग और होटी कल्चर इसके लिए अनेक अवसर बनने वाले हैं। और्गेनिक प्रोडक्स हो, बांबू प्रोडक्स हो, दूसरे ट्राइबल प्रोडक्स हो, उनके लिए नए मार्केट का अद्वार खुलने वाला है। लोकल प्रोडक्स के लिए जिस क्लस्टर बेज रनदीती की गोशना की गई हैं। उसका भी लाग हर राज्य को होगा। इसके लिए जरूरी है कि हम हर ब्लॉक, हर जीले में ऐसे प्रोडक्स की पहचान करें। जिनकी प्रोसेसिंग या मार्केटिंग करके एक बहतर प्रोडक्स हम देश और दुनिया के बायजार में उतार सकते हैं। साथ्यों बीते दिनों आत्मा निर्भर्थ भारत अभियान के तहट जितनी भी गोछनाय की गई हैं। वो एक निश्चित समय सिमा के भीतर जमीन पर उत्रें। इसके लिए हमें एक जूट होकर काम करना है। इस प्रिष्ट भूमी में कोरोना से लड़ाई और एकनोमिक एक्टिविटी से जुड़े आपके जो सुजाब हैं। जो तयारिया है वो जानने के लिए मैं बहुत उत्सुख हूँ। और मुझे पका विश्वास है कि अनुभव के अधार पर आपकी जो बाते आएगी वो आने वाले रणदिती बनाने में बहुत काम आएगी। मैं ग्रमंत्री जी से आगर करता हूँ कि वे आगे की चर्चा का संचालन करे।